18 जनवरी 2025 को आप लोग पेपर में बैठ जाएंगे। देखते हैं ये पेपर सबसे पहले देखिए, यही पेपर आप लोग का लड़ने वाला है परीक्षा में, सेम टू सेम यही पेपर आएगा। इस वीडियो को जो भी स्टूडेंट छोड़कर जाएगा काफी पछताएगा। देखते हैं मैथ का न्यू सिलेबस पे आधारित ये सारे प्रश्न डाले गए हैं, ये सारे के सारे प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। इस वीडियो को जो भी छोड़कर जाएगा स्टूडेंट काफी पछताएगा। आइए एक एक डिटेल समझते हैं। ये पेपर आप लोग का फंसने वाला है। रोल नंबर यहाँ पर पूछा जा रहा है तो रोल नंबर यहाँ पर लिखेंगे। परीक्षार्थी का नाम पूछा जा रहा है तो यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे। परीक्षार्थी का हस्ताक्षर यहाँ पूछा जा रहा है तो यहाँ पर अपना सिग्नेचर करेंगे। समय दो घंटा का मिलेगा, अधिकतम अंक सौ अंक का रहेगा। ये पेपर सौ अंक का होगा, ठीक है। और ये पेपर ओएमआर शीट पर होता है तो ओएमआर शीट कैसे फिल करना है हमारे चैनल पर वीडियो मिल जाएगी, वहां से आप लोग जाकर देख लेंगे, ठीक है। मानसिक योग्यता के आप लोग का चालीस प्रश्न पूछा जाएगा जो कि पचास नंबर का रहेगा। अंक गणित परीक्षा के आप लोग का बीस प्रश्न पूछा जाएगा जो कि पच्चीस नंबर का रहेगा। और भाषा परीक्षा के आप लोग का बीस प्रश्न पूछा जाएगा जो कि पच्चीस नंबर का रहेगा। टोटल प्रश्नों की संख्या अस्सी को प्रश्न इस पेपर में पूछा जाएगा और सौ नंबर का ये पेपर होगा, ठीक है। आइए इसको समझते हैं अच्छे तरीके से। पेपर को अच्छे तरीके से देखना है, वीडियो को मिस नहीं करना है, ठीक है। एक एक डिटेल्स में समझाएंगे। बिल्कुल न्यू वाला पेपर है, न्यू पैटर्न पे है। यहाँ पर देखते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का रहा है, यानी कि भाग वन में आप लोग पहुंचेंगे तो इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा कि इसमें सबसे अलग आकृति बता दीजिए, सबसे हटकर कौन सा है, सबसे भिन्न आकृति कौन सा है, यही आप लोग को बताना है। तो एक छोटा सा मैं एग्जाम्पल लूं, मैं पूछूं बाबू बताओ मुझे इसमें से सबसे अलग कौन सा है, तो आप एक मिनट में पहचान लेंगे कि भैया ये सबसे अलग है। तो ये देखिए तीनों एक जैसे हैं, ये अलग है, तो राइट आंसर ये वाला हो जाएगा। वैसे ही इसमें आप लोग को बताना है सबसे अलग, आप लोग को मैं बोलूं पहचानने के लिए तो आप लोग नहीं पहचान पाएंगे। यहाँ पर देखिए तीन को है, यानी कि सीधा सीधा फूल बना हुआ है, ठीक है, लेकिन इसमें अलग कर दिया गया है तो राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। इसमें देखिए सबसे अलग कौन सा है, तो इसमें देखिए सबके अंदर एक डायग्राम डाला गया है, यानी कि एक फिगर, यानी कि एक आकृति डाला गया है, लेकिन इसके अंदर ओनली एक रेखा डाला गया है। इसके अंदर भी आकृति है, इसके अंदर भी आकृति है, बट इसके अंदर एक रेखा है ओनली, तो इसलिए बी सबसे हटके हो जाएगा, सबसे भिन्न हो जाएगा, तो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसमें सबसे अलग बताना है, सबसे अलग कौन सा है, तो आप लोग कैसे पहचानेंगे ध्यान दीजिएगा। यदि मैं इस इसको लेकर चलूं तो देखिए बाहर गोला है तो इस बार अंदर ले आकर गोला को कलर कर दिया गया है, ठीक है। बाहर त्रिभुज है तो अंदर ले आकर त्रिभुज को गोला कर दिया गया है। बाहर ये त्रिभुज है तो अंदर ले आकर त्रिभुज को कलर कर दिया गया है। लेकिन बाहर ये वर्ग है, वर्ग वर्ग ये वर्ग, लेकिन अंदर ले आया गया है गोला को त्रिभुज किया गया है। तो वर्ग को लेकर आना चाहिए था बट गोला को ला दिया है, तो राइट आंसर आप लोग का ए नंबर हो जाएगा जो कि सबसे हट के है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिए इसमें सबसे अलग कौन सा है, पहचान लेंगे, बिल्कुल आसान है, पहचान लेंगे। देखिए सबसे हटकर इसमें देखिए सबके अंदर एक वर्ग आया ऐसे करके डालकर ऐसे डाला गया है इसके अंदर भी, लेकिन इसके अंदर गोला डाल दिया गया है, तो इस सबसे हटके है कि नहीं, बिल्कुल हटके है, तो सी नंबर राइट आंसर। भाग टू में जैसे ही पहुंचेंगे भाग टू में, तो भाग टू में इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा कि आप इसके जैसे हूबहू आकृति बता दीजिए, इसके जैसे सेम टू सेम आकृति इसमें कौन सा है, यही आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, जो कि सेम टू सेम होगा वह राइट आंसर हो जाएगा। ये पेपर नहीं आएगा आप लोग के परीक्षा में तो मैं तुरंत इस वीडियो को डिलीट करूंगा, सच बता रहा हूं, सच, बिल्कुल सच।
और हाँ, आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। मैं एक बात बताऊं कि आपके सारे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, सारे दोस्त, लेकिन आपसे बताएंगे नहीं, ठीक है। सब लोग छुप छुप कर पढ़ रहे हैं कि मैं इस बार सिलेक्शन ले लूंगा, मैं सिलेक्शन ले लूंगा। और मेरा ही एक ऐसा चैनल है जो कि बिल्कुल तहलका मचाता है, बिल्कुल अच्छा अच्छा वीडियो अपलोड करता है, बिल्कुल आप लोग के लिए प्रॉफिट के लिए। यहाँ पर देखिए, मैं मैथ का एक छोटा सा जानकारी दूं कि ये सारे आप लोग का न्यू पैटर्न पे है। यहाँ पर देखते हैं ये वाला फिगर, ये आप लोग का कोण से लिया गया है, ये बारह एक्स से लिया गया है, यानी कि सारे के सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए इसके जैसे सेम टू सेम कौन सा आकृति है, तो इसके जैसे सेम टू सेम बी है, तो आप लोग बी पर क्लिक करेंगे, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। इसके जैसे सेम टू सेम कौन सा है, तो इसके जैसे same to same C number दिख रहा है, तो सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इसके जैसे सेम टू सेम कौन सा है, तो इसके जैसे सेम टू सेम आप लोग का बी नंबर है, तो बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इसके जैसे सेम टू सेम कौन सा है, तो इसके जैसे सेम टू सेम आप लोग का है वो है सी नंबर, तो सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। बस इसमें यही बताना था, सेम टू सेम आकृति बताना था, ठीक है। उसके बाद भाग थ्री में पहुंचेंगे, तो भाग थ्री में आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आप यहाँ पर कटा हुआ हिस्सा को फिल कर दीजिए, ठीक है। कटा हुआ हिस्सा को फिल कर दीजिए। यहाँ पर पेपर को ऐसे पलटेंगे तो इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा कि यहाँ पर जो भाग खाली है उसको फिल कर दीजिए, कौन सा इसमें राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर बैठाएंगे। आपको एक मैं छोटा सा तरीका बताऊं, पेंसिल लेकर जाइएगा एग्जाम में और ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक है, ऐसे मिला लीजिएगा। देखिए ये ऐसे बना है तो इस बार भी इसमें भी ऐसे बनेगा। तो राइट आंसर यदि सी नंबर को उठाकर रखेंगे तो मैच कर डालेगा, जब पेंसिल से मिलाएंगे तो आपको कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। पेंसिल लेकर जाएंगे और जब इस रेखा को इस रेखा से मिलाएंगे, फिर इस रेखा को इस कोना से, इस रेखा को इस कोना से एक और, तो ये आप लोग का राइट आंसर, आंसर जो आएगा वो ए नंबर को उठाकर रखेंगे, सेम मैच करेगा, ठीक है। पेंसिल लेकर जाएंगे, देखिए इसमें इसमें क्या संबंध है, ये दोनों मुंह एक तरफ किए हैं, इस बार ये बगल में किया है तो इस बार इसमें बगल भी करेगा, तो ए नंबर को उठाकर रखेंगे, राइट आंसर मैच कर डालेगा। इसमें क्या हुआ है, इसके अंदर देखिए एक छोटा सा कोष्टक भी डाला गया है, छोटा सा कोष्टक भी डाला गया है, लेकिन इसमें कोष्टक नहीं डाला गया है, तो इस वाले में भी कोष्टक नहीं डाला जाएगा, जो कि A number right answer, A number को उठाकर रखेंगे, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सेम सेम भी देखना है, ये देखिए ये भी हो सकता था, लेकिन इसके अंदर देखिए ये कलर नहीं किया गया, ये कलर सारा है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आप लोगों को। भाग फोर में पहुंचेंगे तो भाग फोर में ये क्वेश्चन कहता है कि आप इसके आगे इसमें इसमें कोई संबंध है, मतलब कि समझिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दूं कि एक के बाद दो हुआ है, दो के बाद तीन हुआ है, तो तीन के बाद क्या होगा आप लोग बताइए, तो आप लोग बता देंगे कि तीन के बाद चार होगा, तो यही आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। वैसे इसके बाद ये हुआ है, इसके बाद ये हुआ है, तो इसके बाद कौन सा होगा, तो आप लोग को राइट आंसर बताना है। तो देखिए ये रोटेट हो रहा है, ठीक है, रोटेट हो रहा है, तो यानी कि ये आप लोगों का इस बार इस साइड में है, तो इस बार इस साइड में आया है, तो डायरेक्ट यहाँ पर रोटेट हुआ है, फिर ये यहाँ पे तेरह नंबर क्वेश्चन का आप लोग का राइट आंसर जो हो जाएगा, अब इस बार ऊपर के साइड में जाएगा, इधर के साइड में, यानी कि आप लोग का बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर राइट आंसर। इसको यहाँ पर उठाकर रखेंगे तो देखिए ये इधर के साइड में है, तो इस बार ये इधर के साइड में होगा, ये वाला कोना इधर के साइड में, ये दोनों नीचे के साइड में, ये दोनों ऊपर के साइड में मिलेंगे, एक्स एक पास मिलेंगे। इसमें क्या संबंध है, तो इसमें देखिए ये थोड़ा सा खसका है तो इसमें बिंदु यहाँ पर आ गया है, और ये थोड़ा सा खसका है तो इधर के साइड में पलट भी गया है, और इधर थोड़ा सा खसकेगा ये बिंदु इधर और इधर ये वाला आ जाएगा, तो राइट आंसर आप लोग का डी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। देखिए इसमें, इसमें इस बार नीचे के साइड में हुआ है, इधर के साइड में होता तो नीचे के साइड में था, अब इधर के साइड में है तो इस बार किधर के साइड में होगा, ऊपर के साइड में होगा। तो राइट आंसर आप लोग का डी नंबर हो जाएगा। डी नंबर को उठाकर रखेंगे, मैच कर डालेगा, ठीक है। ए के बाद ई हुआ है, एच के बाद एन हुआ है, एल, एल बटे टी हुआ है, ई, ई बटे क्या होगा, आप लोगों को यही बताना है। आपको एबीसीडी याद है? सभी बच्चे कमेंट करेंगे किसका, किसको किसको एबीसीडी याद है। चलिए मैं एबीसीडी लिखता हूँ, A B C D E F G H I J, J ऐसे बनेगा ना, J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. आप बताइए सही लिखा हूं मैं, मुझे तो पता नहीं कि मुझे याद है कि नहीं है। देखिए आप लोगों से क्वेश्चन क्या किया गया है, ए के बाद ई हुआ है, ए बटे ई, तो ए से ई का दूरी देखेंगे कितना है, तो बाबू इसके बीच में, बीच में एक गो दो गो तीन गो है, ठीक है। उसके बाद एच के बाद एन हुआ है, तो एच के बाद हम लोग का एच से एन हुआ है, ठीक है। तो इसके बीच में देखिए एक गो दो गो तीन गो चार गो पांच गो, यानी कि यहाँ पर तीन गो हो रहा था फिर पांच गो, तो तीन के बाद पांच गो हुआ है। उसके बाद देखिए एल के बाद टी हुआ है, तो एल आप लोग का कहाँ है, एल आप लोग का यहाँ पे है, एल आप लोग का यहाँ पे है, तो एल से आप लोग का टी हुआ है, यहाँ पे गया है। तो इसके बीच में कौ गो है, तो एक गो दो गो तीन गो चार गो पांच गो छह गो सात गो, पांच के बाद आप लोग का सात हुआ है, यानी कि दो दो गो बढ़ रहा है, तीन के बाद पांच, पांच के बाद सात, तो सात के बाद आप लोग का नौ होगा, बीच में नौ गो गैपिंग आएगा। तो हम लोग को ई दे रखा है, तो ई हम लोग का यहाँ पे है, तो नौ गो गिन लीजिए, एक गो दो गो तीन गो चार गो पांच गो छह गो सात गो आठ गो नौ गो, नौ गो यहाँ तक हम लोग गिन लिए, एन ओ ओ है ओ, ठीक है। तो नौ गो यहाँ तक हो गया। अब आप लोग का ओ आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर। समझ में आया है? बिल्कुल समझ में आ गया होगा, मतलब गैपिंग करके ये समझना था, ठीक है। तो O number B number right answer, ठीक है। आइए भाग पांच में पहुंचते हैं। भाग पांच में आप लोग से ये क्वेश्चन किया जाएगा कि आप इसमें इसमें कोई संबंध है तो इसके आगे वाले में क्या संबंध होगा। एक छोटी सी जानकारी मैं दूं कि यहाँ पर देखिए जो ये कोष्टक खाली है इस बार सेकंड वाला में आया है, तो ये कोष्टक को कलर कर दिया गया है और इसमें जो कलर किया गया था वो खाली कर दिया गया है। तो इसमें भी वैसा ही होगा, जो यहाँ पर कलर किया गया है वो खाली हो जाएगा और जो कलर नहीं किया गया है वो कलर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कलर किया गया है वो बीच वाला खाली हो जाएगा, तो बीच वाला किसमें खाली है, तो ये वाला बी नंबर में वाला खाली है, यहाँ पर देखिए कलर है। इधर साइड साइड कलर किया गया था तो इस बार अंदर अंदर कलर किया जाएगा, तो राइट आंसर आप लोग का बी नंबर हो जाएगा। यही इसमें संबंध था, ठीक है। के देखिए के यहाँ पर उलट, के सीधा है तो यहाँ पर उलट गया है, तो एक्स आई यहाँ पर सीधा है तो इस पर उलट जाएगा, तो उल्टेगा तो कौन सा राइट आंसर होगा, ध्यान देंगे सारे के सारे उल्टा है, लेकिन ध्यान देकर आपको उलटना है, तो डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, डी नंबर जैसा उल्टेगा, ठीक है। इसमें देखिए इसमें क्या हुआ है, ये इधर के साइड में है तो इस पर उल्टा हुआ है, रोटेट हुआ है थोड़ा सा इधर, और ये इधर के साइड में है तो ऊपर के ऊपर से ऐसे रोटेट होगा, तो राइट आंसर जो आप लोग का हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर। बी नंबर यहाँ पर उठा कर रख देंगे, देखते हैं रोटेट करके देखेंगे राइट आंसर हो जाएगा।
इसमें देखिए बिस्वा में, बिस्वा में आप लोग क्या हुआ है, इधर के साइड में कलर किए गए तो इधर के साइड में इस बार कलर कर दिए गए, लेकिन इस ध्यान, इस बात को ध्यान देंगे, इसमें रेखा गिनेंगे एक दो तीन चार, यानी बीच में तीन गो रेखा है, एक दो तीन चार, चार गो रेखा है, इसमें चार गो हो गया है। एक गो के बाद चार गो, तीन गो के बाद चार गो, यानी एक गो बढ़ा है, ठीक है। इधर पलटेगा इस बार तो एक रेखा बढ़ जाएगा, एक दो तीन चार, अंदर चार गो है तो इस बार पांच गो हो जाएगा, तो एक दो तीन चार, इधर इधर का गिनेंगे ना, एक दो तीन चार पांच, बी नंबर उठा कर रख देंगे यहाँ पर, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे डी नंबर पर लगा देंगे, ठीक है। तो ध्यान इसी बात का देना है, ठीक है। आइए हम लोग भाग सिक्स में पहुंचते हैं। भाग सिक्स में आप लोग से ये क्वेश्चन कहा जाएगा कि ये कटा हुआ हिस्सा को आप लोग ला दीजिए। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल पूछूं कि यदि मान लीजिए ये मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ये आप लोग का आधा अधूरा फिगर है, ठीक है, आधा अधूरा फिगर है, और मैं ऑप्शन दे दूं, ऑप्शन दे दूं A B and C and D, ठीक है। मैं यहाँ पर ये आप लोग का आंसर हो जाएगा, ये आंसर इधर वाला, इधर वाला आंसर हो जाएगा। ये मैं ऐसे बना दूं, ठीक है, मान लीजिए ये ऐसे ही है, इसके जैसे ये है, तो इसके जैसे वाला जिसमें दिखेगा वही राइट आंसर होगा, समझ लीजिएगा। तो आप लोग पेंसिल लेकर जाएंगे और यहाँ से एक रेखा खींचते हुए, यहाँ से एक रेखा खींचते हुए यहाँ पर मिला देंगे, ठीक है। तो कौन सा राइट आंसर मैच कर रहा है बाबू, इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग का राइट आंसर आप लोग का जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। सी नंबर को उठाकर यहाँ पर रखेंगे तो ये मैच कर डालेगा, तो राइट आंसर सी नंबर, ठीक है। इसमें देखिए, इसमें आप लोग का कौन सा राइट आंसर होगा, तो इसमें आप लोग का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा बी होगा क्या, बाईस नंबर का आप लोग का बी हो जाएगा। बी नंबर को उठाकर रख देंगे, मैच कर डालेगा। तेईसवा देखिए, तेईसवा में कौन सा रखेंगे, तेईसवा में आप लोग यदि सी नंबर को उठाकर रख देंगे तो मैच कर डालेगा। चौबीसवा में देखिए, चौबीस में किसको उठाकर रखेंगे, चौबीस में यदि आप लोग डी नंबर को उठाकर रखेंगे तो मैच कर डालेगा। बस यही छोटी छोटी जानकारियां हैं, ठीक है। आप लोग बिल्कुल एग्जाम में तहलका मचा कर आना है। आइए भाग सेवन पे पहुंचते हैं। भाग सेवन में आप लोगों से क्वेश्चन क्या किया जा रहा है। भाग सेवन में बहुत ही सिंपल है। मैं एक छोटा सा जानकारी दूं कि इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से यह कंफर्म होगा कि एक दर्पण लगाया गया है। दर्पण का मतलब होता है शीशा। शीशा को मैं अच्छे से बताता हूँ, शीशा का मतलब क्या होता है, जिसमें आप लोग अपना चेहरा देखकर जाते हैं ना, उसी को शीशा बोलते हैं। ये आप लोग का क्या है, ये जो साइड में ये खींचा गया है रेखा के तरह ऐसे एक्स वाई एक्स वाई, ये आप लोग का शीशा है। क्या है बच्चों, शीशा है। शीशा जिसमें आप लोग अपना चेहरा देखकर स्कूल या कॉलेज जाते हैं, ठीक है। कॉलेज तो नहीं जाएंगे, अभी स्कूल ही जाएंगे, ठीक है। देखिए अब इस बात का ध्यान रखना है, शीशा है। शीशा में यदि आप लोग बी लेटर को लेकर जाएंगे तो ये उल्टा दिखेगा, ऐसे दिखेगा। आप लोग ले ले जाकर देख लीजिए, जैसे एम्बुलेंस लिखा होता है ना, किसमें एम्बुलेंस पे एम्बुलेंस लिखा होता है ना, तो देखिएगा लेटर उल्टा लिखा होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अगर पीछे से कोई बाइक आ रही है तो उसमें आ, मतलब आ, कोई बाइक के शीशा में अगर एम्बुलेंस दिखेगा तो एम्बुलेंस सीधा लिखा हुआ दिखेगा कि भाई पीछे से एम्बुलेंस है, उसको साइड दीजिए, दिया जाए जल्दी से। क्योंकि एम्बुलेंस में इमरजेंसी वाले लोग बैठे होते हैं, जिनको आ, बहुत ज्यादा तबीयत खराब होता है, इस टाइप के लोग बैठे होते हैं जिन्हें हॉस्पिटल पहुंचना होता है, ठीक है। तो जल्दी से साइड दे दिया जाता है ताकि वो मतलब बीच में लटक ना जाए। लटकने का मतलब ऊपर ना चला जाए, ऊपर ना चले जाने का मतलब कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो ये हम लोग इस दर्पण का मतलब समझते हैं। डायरेक्ट मैं ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक क्या है, ट्रिक बहुत ही आसान है। इस ट्रिक को मैं लेकर चलूंगा। देखिए सारे क्वेश्चन कर लेंगे बहुत ईजी तरीके से, बस मेरा ट्रिक जान लीजिए। ट्रिक ये है कि आप सबसे पहले मैं इस दर्पण को इधर साइड के आ, साइड में बना देता हूँ। ये आप लोग का दर्पण मैं बना दिया जैसा था वैसा, ठीक है, मैंने बना दिया। अब यहाँ पर के लिखा है तो के यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, आर लिखा है तो आर में लिख देता हूँ। बस यही करना है। एग्जाम में जाइएगा नहीं समझ में आएगा, एक छोटा सा पेज का टुकड़ा यदि आपके पास होगा, यदि नहीं भी होगा तो पेपर में ही ऐसे उगा लीजिएगा, जैसे ये मैं उगा रहा हूँ। मैं पेपर पर नहीं उगाऊंगा, मैं इधर साइड में उगा रहा हूँ, ठीक है। इसको उगाने का मतलब पेन को दबाते हुए चला दीजिएगा, ठीक है। पेन को दबाते हुए यदि आप लोग चला देंगे तो ये मैजिक हो जाएगा। अब देखिए K R same to same figure बन गया कि नहीं। अब इसको क्या करेंगे, ऐसे पलट देंगे। कैसे, ऐसे आप लोग को पलट देना है। कैसे, ऐसे देखिए सामने ही पलट रहा हूँ, पलट दिया ना मैंने पेज को। तो जैसे ही पलटेंगे यहाँ पर देखिए ये उगा हुआ आप लोग को दिख जाएगा। ये रहा आर और ये रहा आप लोगों का के, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा है, राइट आंसर आप लोग का जो है वो है आप लोग का C number. C number right answer match करेगा। इसके जैसे जो फिगर होगा राइट आंसर हो जाएगा। सबको उगाएंगे और ऐसे पलट कर देख लेंगे। दर्पण यदि इस साइड में लगाए तो पेज को ऐसे पलटेंगे, दर्पण नीचे के साइड में लगाए तो पेज को ऐसे पलटेंगे, दर्पण जिस साइड में लगा रहेगा उस साइड में पलटेंगे, इधर लगाए तो इधर पलटेंगे, ऊपर लगा रहेगा तो उधर पलटेंगे, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल आसान है। तो भाग सेवन को आप लोग इसी तरीके से कर लेंगे। भाग एट में हम लोग पहुंच गए हैं। तो भाग एट का आप लोग निर्देश पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा, मतलब इस निर्देश को मैं पढ़कर नहीं बता रहा हूं, इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा कि कागज का टुकड़ा लिया गया है, कागज के टुकड़े को फोल्ड किया गया है, फिर उसको काटा गया है, फिर उसको ओपन किया गया है, तो कैसा दिख रहा है। तो आइए कैंची के माध्यम से हम लोग समझते हैं। सबसे पहले मैं एक छोटा सा कागज का टुकड़ा लूंगा, तो यहाँ से मैं कागज का टुकड़ा को काट लेता हूँ, ठीक है, जो कि आपके सामने मैं कट पिट कर रहा हूँ, ठीक है, दिख रहा है ना अच्छे तरीके से। ये मैं कागज का टुकड़ा ले लिया। और मैं इसी फिगर को बनाकर दिखाता हूं। सबसे पहले तीर इधर का मतलब इधर फोल्ड कर दीजिए, ठीक है, इधर फोल्ड कर दीजिए, तीर यही समझा रहा है हम लोगों को, ठीक है, इधर फोल्ड कर दीजिए। और तीर इधर का मतलब कि आप लोग इधर फोल्ड कर दीजिए, ठीक है, इधर फोल्ड कर दीजिए, तो मैं इधर फोल्ड कर दिया, ठीक है, अच्छी बात है कि नहीं। अब देखिए, अब कहा है बाबू कि आप क्या करो कि इधर के साइड में एक कट कर दो और इधर के साइड में एक कट कर दो, दिख रहा है ना, और इधर यहाँ से ये उड़ा दो, ठीक है। तो जब जैसे ये जैसे बोलेगा मैं वैसा करूंगा। अब देखिए ये मैं कट करके हटा देता हूँ, ठीक है, हट गया ना, बिल्कुल हट गया। अब बोल रहा है इधर गोला के जैसे काटो, तो गोला के जैसे मैं काट लेता हूँ, ठीक है। कैंची से गोल में नहीं कट पाता है, लेकिन फिर भी मेरा पूरा प्रयास है कि गोल में कटे, बिल्कुल कटेगा गोल में। तो ये देखिए कट रहा है, बिल्कुल मैं आपके सामने कट कर रहा हूं। अब बोलेंगे भैया क्या मैं कैंची लेकर जाऊंगा एग्जाम में, तो कैंची लेकर नहीं जाना है मेरे बाबू, घर पे प्रैक्टिस कीजिए, अभी भी आपके पास बहुत ज्यादा टाइम है, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। और प्रैक्टिस के लिए मैं एक सिंपल सा तरीका बताऊं, ये सारा मॉडल पेपर मेरे पास से ऑर्डर कर लीजिए ना, मैं बहुत ही कम पैसा में दे दूंगा। ये सारा मॉडल पेपर मैं बहुत ही कम पैसा में दे दूंगा। मेरे पास बहुत सारे मॉडल पेपर हैं, बीस मॉडल पेपर, पच्चीस मॉडल पेपर, आप लोग बस मुझे पैसा देंगे मैं आपको दे दूंगा। आपको एक छोटा सा नंबर देता हूँ, ठीक है, ये मैं आपको नंबर दे देता हूँ, तिरानवे छत्तीस छप्पन इक्यासी चौसठ। आप लोग इस पे आप लोग व्हाट्सअप करेंगे और बोलेंगे मुझे मॉडल पेपर चाहिए, व्हाट्सअप।
व्हाट्सएप करेंगे और बोलेंगे मुझे मॉडल पेपर चाहिए। पैसा मैं कितना लूंगा, पैसा मैं आप लोगों से लूंगा मॉडल पेपर के हिसाब से लूंगा, मॉडल पेपर पर मॉडल पेपर के हिसाब से आप लोग बात कर लेंगे। नहीं तो मैं हो सकता है कि दो सौ उनचास रुपये लूँ, नहीं तो तीन सौ उनचास रुपये लूँ, नहीं तो इससे ज़्यादा नहीं लूंगा, ठीक है। इतना ही रहेगा, इसमें से कोई एक रह सकता है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट फटाफट व्हाट्सअप कर लीजिएगा और व्हाट्सअप करते टाइम इस बात का ध्यान रखेंगे कि आपको लेना होगा तो ही कीजिएगा, अगर ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं करेगा, ठीक है, ऐसा जिसको नहीं लेना है वो नहीं करेगा, ठीक है। और जिसको लेना है वो अपने पापा मम्मी से जरूर बात कराएगा, ठीक है। मैं पैसा लेकर सारा व्हाट्सएप पर भेज दूंगा, प्रिंट आउट निकाल कर आप लोग प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। अभी मैं जैसा बोला था वैसे कागज को कट कर लिया हूँ, देखिए दिख रहा है ये वाला सेम टू सेम ये वाला, ठीक है। अब देखिए एक काम कीजिए, बोला है इसको ओपन कर दीजिए, मैं ओपन कर रहा हूँ, ठीक है, ये मैं ओपन कर दिया। अब देखिए इसमें से राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा आप लोग का बी नंबर, ठीक है। कौन सा हो जाएगा, बी नंबर आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बी पर आप लोग ट्रिक करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप लोग कटिंग वाला है, सारा का सारा कर लेंगे। तीस इकतीस बत्तीस का आप लोग राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और हाँ, अपना नाम लिख देंगे कि हाँ मैं फलाना स्टूडेंट बोल रहा हूँ, और अपने जगह का नाम लिख देंगे कि आप किस जगह से मेरा वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। भारत का हर एक स्टूडेंट देखता है हमारा वीडियो को, मुझे बहुत ही खुशी होती है। और हर एक स्टूडेंट सब्सक्राइब भी किया है, आपके दोस्त भी सब्सक्राइब किए हैं, सब कोई सब्सक्राइब किया है। बहुत ही कम समय में दो लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है। बताइए आप लोग, मतलब क्या ही भाई, मैं आपका छोटा भाई हूँ, मतलब छोटा भाई बोल रहा हूँ भाई, बड़ा भाई हूँ, सपोर्ट कीजिए, ठीक है। आप लोग मेरे छोटे भाई हैं और मुझे पता है कि आप लोग छोटे भाई का फर्ज निभाएंगे, सब्सक्राइब कर दिए होंगे, ठीक है। आइए भाग नाइन पे पहुंचते हैं। भाग नाइन में ये कहा जा रहा है कि ये कोई टुकड़ा दिया गया है, ठीक है, इस टुकड़ा से इसमें घर बनाना है, ठीक है। तो ये घर कैसे बनाएंगे, इसी टुकड़ा का प्रयोग करके इसमें घर बनाना है। तो कैसे बनाएंगे आप लोग ध्यान देंगे। ये देखिए जो भी टुकड़ा है इससे कौन सा घर बनाया गया है, अलग टुकड़ा नहीं लाना है। तो इसके जैसे सेम टू सेम आप लोग का जो टुकड़ा दिख रहा है वो दिख रहा है सी नंबर राइट आंसर ठीक करेंगे। देखते हैं कि ये देखिए ये थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है, ये थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा, बाकी सब में छोटा छोटा ही है, ठीक है। तो ध्यान इस बात का रखना है। तो सी नंबर राइट आंसर। इस टुकड़ा से कौन सा बनाया गया है, तो इस टुकड़ा से इसी टुकड़ा का प्रयोग करके बनाना है, अलग से कोई टुकड़ा नहीं लाना है। तो इस टुकड़ा का प्रयोग करके डी नंबर बनाया गया है। तीर का बीच में उपयोग किया गया है, त्रिभुज को इधर और गोला को बाहर की साइड में, ठीक है। अब इस टुकड़ा का प्रयोग एक दो तीन चार पाँच छह, छह गो रेखा है, तो छह गो रेखा से कौन बनाया गया है, तो छह गो रेखा से ए नंबर बनाया गया है, जो कि ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, छत्तीस नंबर का question right answer B number हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से आप लोग भाग टेन में आप पहुंच जाएंगे। भाग टेन में आप लोग से क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि भैया इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा कि ये चोर है, ये किस आकृति में छुपा हुआ है, यही बता दीजिए। जो चोर चोरी करता है ना, तो पता है किसी ना किसी घर में छुप जाता है, यानी कि इस आकृति को किसी ना किसी आकृति में छिपा हुआ है, यही बताना है। तो मान लीजिए ये चोर है, चोर किसी ना किसी घर में छुपेगा, तो आप लोग को वही ढूंढना है। तो ये वाला ए नंबर में छुपा हुआ है, सीधा सा दिख रहा है यहाँ पे। और ये वाला किस में छुपा हुआ है आप लोग बता देंगे, बहुत जल्दी बता देंगे, बी नंबर में छुपा हुआ है, जो कि यहाँ पर दिख रहा है। देखिए ऐसे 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 किया गया है, ठीक है। ये वाला आकृति आप लोग का सेम सेम यहाँ पर छिपा हुआ है, जो कि आप लोग का राइट आंसर आप लोग का डी नंबर हो जाएगा। ये वाला आकृति किसमें छुपा हुआ है, तो ये वाला आकृति ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके ऐसे किया गया है, ऐसे ऐसे ऐसे, यानी कि बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? बिल्कुल आसान है, बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। तो आइए अब हम लोग मैथ का सोल्यूशन करते हैं। मैथ का सोल्यूशन भी काफी इजी है। यहाँ पर देखिए बिल्कुल डिटेल्स में मैं समझाऊंगा, एक एक डिटेल्स एक एक यहाँ पर आराम आराम से समझाने वाला हूँ। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए मैथ का सोल्यूशन करते हैं। मैथ के क्वेश्चन में आप लोग का टोटल बीस प्रश्न पूछा जाएगा, इकतालीस से लेकर और साठ तक आप लोग का बीस प्रश्न रहेगा, ठीक है। और उसके बाद आप लोग का हिंदी स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले इकतालीस से हम लोग साठ तक सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा है यहाँ पे, यदि तीन क्रमागत संख्याओं का योगफल पंद्रह है तो बीच वाली संख्या का वर्ग बता दीजिए। देखिए तीन क्रमागत संख्याओं का योगफल पंद्रह है, ठीक है। क्रमागत का मतलब सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं क्रमागत, क्रमागत संख्या का मतलब आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। क्रमागत संख्या उसे बोलेंगे जो संख्याएं क्रम से आती हैं उसे हम लोग क्रमागत संख्या बोलेंगे। जैसे एक दो तीन चार ऐसे करके, या दूसरा एग्जाम्पल लिया जाए तो दो चार छः आठ, यानी कि सम संख्या के रूप में हो या इवन ऑड नंबर के रूप में हो, या यानी कि विषम संख्या एक तीन पाँच सात नौ ऐसे करते करते हो, ठीक है। तो ये सारे आप लोग का क्रमागत संख्याएं हो गई, क्रम से आने वाली संख्याएं हो गई, ये सारे आप लोग का क्रमागत संख्याएं कहलाएंगी। तो तीन क्रमागत संख्याओं का योगफल पंद्रह है, तो बीच वाली संख्या का वर्ग बता दीजिए। तो माना पहली संख्या, ठीक है, ये मान का लगाना पड़ेगा, माना पहली संख्या, पहली संख्या आप लोग का एक्स है, ठीक है, एक्स है, क्या हम लोग ने मान लिया एक्स। और दूसरी संख्या हम लोग ने क्या मान लिया, दूसरी संख्या हम लोग मान लेते हैं, दूसरी संख्या हम लोग मान लेते हैं वन प्लस का एक्स, ठीक है, वन प्लस का एक्स। और तीसरी संख्या हम लोग क्या मान लेंगे, तीसरी संख्या, तीसरी संख्या हम लोग मान लेंगे कि आ, आप लोग क्या मान लेंगे टू प्लस का एक्स, ठीक है, टू प्लस का एक्स, ठीक है, या एक्स प्लस वन बोलिए या आ, ऐसे एक्स प्लस टू बोलिए, ऐसे भी मान सकते हैं। तो इसको माने हैं तो इन तीनों का योगफल कितना के बराबर दे रखा है, एक्स प्लस का ऐसे जोड़ लीजिए टू एक्स प्लस का आप लोग का कितना दे रखा है पंद्रह, ठीक है। यदि एक्स का वैल्यू पता चल जाएगा तो भर देंगे यहाँ पे तो आ जाएगा। देखिए एक्स टू एक्स एक है थ्री एक्स, थ्री एक्स हो गया प्लस का तीन हो गया, अब बराबर में आप लोग का पंद्रह हो गया, ठीक है। अब देखिए थ्री एक्स यहीं पर रहेगा और पंद्रह माइनस ये प्लस में है तो इधर जाकर माइनस में हो जाएगा, तो थ्री एक्स यहीं पर रहेगा, ये हो जाएगा बारह, एक्स यहीं पर रहेगा बारह बटे तीन हो जाएगा तो तीन चौको बारह हो जाता है, ठीक है। तो चार आया, एक्स का वैल्यू चार आया है, तो पहला यहाँ पर चार रखेंगे, एक्स का वैल्यू चार आ गया, फिर यहाँ पर चार रखेंगे तो चार एक पाँच हो जाएगा, इसका वैल्यू पाँच आ गया। यहाँ पे एक्स के चार रखेंगे तो ये छः हो जाएगा, चार के बाद चार पाँच छः यानी कि चार कामा पाँच कामा छः, ये देखिए आप लोग का क्रम से आया है तो ये आप लोग का क्रमागत संख्याएं कहलाएंगी, ठीक है। तो ये देखिए बीच वाला संख्या का बोला है वर्ग कीजिए, तो वर्ग का मतलब होता है स्क्वायर, तो आप लोग वर्ग करेंगे तो पच्चीस मिलेगा। इतना बात आपको कंफर्म हुआ तो राइट आंसर आप लोग का बी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम दो अभाज्य संख्याओं का योग बता दीजिए। तो प्रथम का शुरुआत का दो, दो लेना है, तो अभाज्य संख्या किसे बोलेंगे ये बात आपको पता होना चाहिए। अभाज्य संख्या हम लोग उसे बोलेंगे जो एक और स्वयं से कटती हो, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, अभाज्य संख्या। जैसे एग्जाम्पल के रूप में लिया जाए तो दो तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, ऐसे करते करते ये अनंत तक जाएगा। ये सारा आप लोग का अभाज्य संख्या है। अब बोला है कि प्रथम दो लीजिए, प्रथम का मतलब शुरुआत का दो को लीजिए और इन दोनों को जोड़ दीजिए। तो राइट आंसर कौन सा होगा? योग का मतलब होता है जोड़ना, तो पांच हो जाएगा। योग का मतलब आप लोग कॉपी में साइड में लिख लेंगे, योग या योगफल का मतलब होता है कि आप लोग क्या कीजिए, जोड़ दीजिए, ठीक है, जोड़ दीजिए। कंफर्म हुआ तो ये आप लोग साइड में रख लेंगे। पांच आप लोग का राइट आंसर बी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दो अंक वाली प्राकृतिक संख्याओं की संख्या है। दो अंक वाली प्राकृतिक संख्याओं की संख्या आप लोग नहीं पता कर पाएंगे, बहुत ईजी है, देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले एक दो तीन चार पाँच छः सात छः सात आठ नौ एंड दस एंड ग्यारह, ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, ऐसे करते करते निन्यानवे, फिर उसके बाद से सौ, फिर उसके बाद से एक सौ एक, एक सौ दो, ऐसे करते करते नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। इतना तक आपको कंफर्म हुआ। देखिए यहाँ से यहाँ तक एक डिजिट का है, दो डिजिट का स्टार्ट हुआ है दस से लेकर निन्यानवे तक, तो गिनेंगे एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, पांच गो, ऐसे करते करते गिनेंगे निन्यानवे तक, तो टोटल गिनेंगे तो नब्बे को मिलेगा मेरे बाबू। दो अंकों की संख्या टोटल नब्बे को मिलेगी, ठीक है। तो राइट आंसर आप लोग का बी नंबर हो जाएगा। गिन कर ट्राई कर लेंगे, ये नहीं कि निन्यानवे पर ट्रिक कीजिएगा, निन्यानवे पर ट्रिक नहीं करना है, ये काउंट करके बताना है कि दो अंक वाली है कितना। दस है, ग्यारह है, बारह है, तेरह है, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, ऐसे करते करते आप लोग निन्यानवे तक तो गिनेंगे तो एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, छह गो, सात गो, आठ गो, नौ गो, दस गो, ऐसे गिनेंगे ना, ऐसे गिनेंगे तो ये नब्बे गो आएगा टोटल, ठीक है। तो यही आप लोग को बताना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का है कि ग्यारह से बीस तक कितनी ऋण संख्या है। ऋण संख्या का मतलब मैंने बताया है, ऋण संख्याएं का मतलब अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, ठीक है, अभाज्य संख्या। इतना ही आसान आप लोग का पेपर आएगा, बिल्कुल आसान आएगा, निश्चिंत रहिए, ठीक है। ऋण संख्या का मतलब अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या किसे बोलेंगे? अभाज्य संख्या जो एक और स्वयं से कटती हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? अभाज्य संख्या बोलेंगे। एग्जाम्पल के रूप में हो जाएगा दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, अभी मैंने बताया है। तो आप लोग का ग्यारह से बीस तक बोला है, तो ग्यारह से बीस तक आप लोग का कौन सा हो जाएगा? ग्यारह और बीस तक बोला है, तक मतलब ग्यारह को भी लेना है, तो आप लोग का ग्यारह एक हो गया, फिर आप लोग का तेरह हो गया, फिर आप लोग का सत्रह हो गया, फिर उन्नीस हो गया, चार को टोटल मिला है, इससे अधिक नहीं मिलेगा। तो चार आप लोग का राइट आंसर बी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि नीचे दिया गया दंड आरेख श्याम द्वारा किसी परीक्षा में विषय विभिन्न विषयों में सौ अंक अंकों में, में से प्राप्त अंकों को दर्शाता है, ठीक है। तो श्याम के विषय में प्रतिशत, विज्ञान के प्रतिशत अंक बता दीजिए, सौ अंकों में से प्राप्त अंकों को दर्शाता है, सौ अंक में से प्राप्त किया गया है, विज्ञान के अंक प्रतिशत में बताना है। तो विज्ञान देखिए, विज्ञान आप लोगों का अस्सी पे गया है, ठीक है, तो सौ में से अस्सी पाया है, सौ में से कितना पाया है? अस्सी पाया है। तो जो पाते हैं वो ऊपर रहता है, परसेंटेज में चेंज करने के लिए सौ से गुणा कर देते हैं, तो ये आप लोग का अस्सी परसेंट आप लोग का पाया है, ठीक है। सौ में से अस्सी पाया है तो अस्सी परसेंट आप लोग का बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बी नंबर आप लोग का राइट आंसर कौन सा है? पैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग का बी नंबर, पैंतालीस नंबर का सी, पैंतालीस नंबर का सी, बी नंबर सत्तर पे है, सत्तर पे तो नहीं दिख रहा है, अस्सी पे दिख रहा है। विज्ञान का ही ना पूछा जा रहा है, ठीक है, अस्सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कंफर्म हुआ। अगर ये सत्तर पे होता तो सत्तर परसेंट हमारा उत्तर उत्तर माला में बनाया हूँ इसका, वो शायद गलत है। ठीक है, पैंतालीस वहाँ क्वेश्चन कर रहा है, अच्छा पैंतालीस यहाँ है ना, छियालीस, देखिए यहाँ से मिस्टेक भी हो गया, पैंतालीस के बाद छियालीस यहाँ से होना चाहिए था, तो फिर पैंतालीस छियालीस सैंतालीस अड़तालीस उनचास पचास इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन छप्पन संतावन अंठावन उनसठ साठ, यानी कि टोटल इकसठ को क्वेश्चन डाल दिया गया है, इकतालीस को, इक्कीस को, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, यहाँ पर देखिए वो कौन सी संख्या है जिसे सत्ताईस से भाग देने पर भागफल पच्चीस व शेषफल तेरह आता है, तो आप लोग नहीं पता कर पाएंगे। देखिए सबसे पहली बात कि आप लोग ऐसे भाग दिए हैं ना, जैसे मान लीजिए दस में तीन से भाग देना है तो ऐसे ऐसे भाग दिए हैं ना, तो ये आप लोग का क्या कहलाएगा, ये आप लोग का भागफल है, भागफल है। ये आप लोग क्या कहलाएगा, भाजक है, भाजक है। ये आप लोग का भाज्य कहलाएगा, ये आप लोग का शेषफल कहलाएगा, शेषफल कहलाएगा। और पूछेंगे ये क्या कहलाएगा, तो ये कुछ नहीं कहलाएगा। ठीक है, कंफर्म हुआ। अब कह रहा है कि एक कोई भाग का सवाल है जिसे सत्ताईस भाग देने पर, जिससे भाग दिया जाता है वो यहाँ पर आता है, और भाग देने पर भागफल पच्चीस आता है, जो भागफल आता है वो यहाँ पर आता है, और तेरह शेष बचता है तो तेरह यहाँ पर आता है। तो हमको बीच वाला संख्या बताना है, वो कौन सी संख्या है। अगर मैं इसको बंद कर दूं, इसको बंद कर दूं तो आप लोग यहाँ का बता देंगे, बता देंगे। एक तरीका है, यदि इसका गुणा इसके साथ करके इसको जोड़ देंगे, तीन गुणे तीन करके, और ये शेषफल को जोड़ देंगे तो राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, वैसे ही इसमें कीजिए, इसको इसके साथ गुणा फिर इसको जोड़ दीजिए, तो सत्ताईस गुणे आप लोग पच्चीस करेंगे और प्लस का तेरह करेंगे तो राइट आंसर आ जाएगा। तो मुझे आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि वह संख्या जिसमें आठ बारह पंद्रह से विभाजित करने पर प्रत्येक बार तीन शेष बच रहा है, शेष रहा है, रहता है, तो निम्न में से कौन सा है। देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग एलसीएम निकाल लीजिएगा, आठ बारह और पंद्रह का एलसीएम निकालना है। ठीक है, तो दो से कट करेंगे तो चार छः और पंद्रह। ठीक है, दो से कट करेंगे तो दो तीन और पंद्रह। ठीक है, उसके बाद दो से कट करेंगे एक तीन और उसके बाद पंद्रह, फिर तीन से कट करेंगे तीन एक एक और ये पाँच तीन पंद्रह होता है, फिर पाँच से कट कर देंगे एक एक एक, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में तीस, तीस दुना में साठ, साठ दुना में एक सौ बीस, एक सौ बीस आया है। अब एक सौ बीस में आप लोग को शेष बोल रहा है कि निम्न में से मतलब विभाजित करने में प्रत्येक अवस्था में तीन शेष बचे, तो आप लोग क्या करना है, इसमें तीन जोड़ देना है। क्या करना है, जोड़ देना है, तो एक सौ तेईस आप लोग का राइट आंसर आएगा। ठीक है, कितना आएगा, एक सौ तेईस, तो राइट आंसर एक सौ तेईस। जो शेष बोलेगा बचने के लिए वही जोड़ देना है। भाग देकर देख लीजिएगा, आठ से भी भाग देंगे एक सौ तेईस में, आठ से भी भाग देंगे तो शेषफल तीन बचेगा। अगर एक सौ तेईस में आप लोग बारह से भी भाग देंगे तो शेषफल तीन बचेगा। ये बात आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, तो इस, इस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या चार से पूरी विभाजित हो जाएगी। तो चार से कौन संख्याएं कटेगी, तो इसमें देख लीजिए कौन संख्या कटेगी। तो चार से लास्ट वाला दो डिजिट देखेंगे, जो कट जाएगा वही कट जाएगा। तो चार चार से देखेंगे, चार सौ अट्ठाईस, चार सौ अट्ठाईस, चार सौ अट्ठाईस। देखिए लास्ट वाला दो डिजिट देखेंगे तो ये वाला कट जाएगा, तो ये वाला बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, विभाज्यता का नियम आप लोग पढ़ लेंगे, दो का विभाज्यता का नियम, तीन का विभाज्यता का नियम, चार का, पाँच का, छह का, सब कुछ मैंने अपने बैच में पढ़ा रखा है। तो बैच आप लोग खरीदेंगे नहीं, दो सौ उनचास रुपये में बैच है, आप लोग जाकर खरीद लीजिए। Naino exam आप लोग ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, Naino exam ऐप का नाम है, वहाँ पर मैं विस्तार से पढ़ाया हूँ ना, यहाँ पर थोड़ा विस्तार से पढ़ाऊंगा। यदि किसी त्रिभुज के भुजाएं क्रमशः पाँच सेमी, तीन सेमी और पाँच तीन सेमी, तीन थ्री पॉइंट फाइव सेमी है तो एवं छः सेमी है तो वह त्रिभुज होगा। कोई त्रिभुज है, ठीक है, तो इसका मान लीजिए कि पाँच semi, three point seven five semi और ये छः सेमी, ठीक है, त्रिभुज है। आ, आप लोग इस बात का ध्यान देंगे, कोण दिया है, बाहर वाला रेखा दिया है, ठीक है, बाहर वाला रेखा दिया है। अब पाँच सेमी, थ्री पॉइंट फाइव सेमी और ये छः सेमी, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखेंगे आप लोग, ठीक है, एक बात ध्यान रखेंगे कि देखिए कोण दिया था ना, कोण हम बोलेंगे, कोण, कोण दिया है भाई, बाहर का नहीं दिया है, कोण दिया है। समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, इनमें से कोई नहीं। देखिए समबाहु मतलब दो भुजाएं बराबर हो, समबाहु, समबाहु, हाँ समबाहु मतलब नहीं जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हो, समबाहु मतलब जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हो, ये भी ये भी ये भी। और समद्विबाहु मतलब दो गो भुजा बराबर हो, एगो भुजा बराबर नहीं हो, ठीक है, एगो भुजा बराबर नहीं हो, दो गो बराबर हो और एगो भुजा बराबर नहीं हो। और विषमबाहु त्रिभुज का मतलब सबका अलग अलग हो, तो ये सबका अलग अलग है, तो राइट आंसर आप लोग का सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो आप लोग इस टाइप का किए ही होंगे, चौदह हजार प्लस पंद्रह सौ प्लस चार दहाई पे हो, तो चौदह हजार को ऐसे लिख लेंगे, ठीक है, चौदह हजार मैंने लिख दिया, पंद्रह सौ पे है तो पंद्रह सौ यहाँ पे लिख देता हूँ, चार दहाई पे है तो चार दहाई पे लिख लेंगे यहाँ पे, यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक जीरो बढ़ा लेंगे तभी जाकर चार दहाई पे आएगा, जोड़ लेंगे इसको जीरो चार पाँच एक ये ऐसे करके चौदह वन फाइव, हाँ ठीक है, चौदह पंद्रह चालीस, चौदह पंद्रह चालीस, उनचास नंबर क्वेश्चन का आंसर डी नंबर। क्यों भाई, चौदह हजार पंद्रह सौ, पंद्रह सौ चालीस, चौदह हजार पंद्रह सौ चालीस, ये गलत हो गया, चौदह हजार, ठीक है, तो ये पंद्रह सौ है तो इसमें जुड़ जाएगा।
चौदह हजार है तो ये इसकी सिधाई में, ये इसकी सिधाई में, ये इसकी सिधाई में, ये इसकी सिधाई में, जोड़ मेरा गलत हो गया था। पंद्रह पाँच सौ चालीस होगा, ये आप लोग का राइट आंसर होगा। ऐसे खड़ा करके जोड़ लेंगे, पंद्रह पाँच सौ चालीस राइट आंसर, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, यदि किसी धन में, किस धन में उसका एक बटे सात भाग जोड़ने पर योग बत्तीस हो जाता है, वह धन ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहली बात कि इस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा तो माना कि वह धन, हल करेंगे तो लिखेंगे माना कि वह धन एक्स है, एक्स मान लेंगे, एक्स रुपया, ठीक है। तो एक्स में एक्स बट्टे सात जोड़ने पर क्या मिल रहा है, बत्तीस मिल रहा है, ठीक है। तो अब इसको जोड़ दीजिए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो एलसीएम सात मिलेगा और एक्स एक्स से भाग देंगे, यहाँ पर कुछ नहीं रहता है तो एक रहता है, तो एक से भाग देंगे सात में तो सात बार में जाएगा, तो सात एक्स प्लस सात एक नम सात तो एक्स अब बराबर में बत्तीस, ये आप लोग का हो जाएगा आठ एक्स अब बट्टे में सात अब बराबर में बत्तीस। अब देखिए आठ एक्स यहीं पर रहेगा और सात इधर भाग में है तो ऊपर जाएगा तो गुणा में हो जाएगा, ठीक है। अब एक्स यहाँ पर रहेगा, इधर गुणा में है तो इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, ठीक है। तो आठ चौको बत्तीस, सात चौको अट्ठाईस, एक्स का मान आप लोग का अट्ठाईस मिला है, ठीक है। तो राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से कहा जा रहा है कि आप एक काम कीजिए, बता दीजिए कि तीन बट्टे चार का दो बट्टे दो सहित एक बट्टे दो भाग एक बट एक सहित एक बट्टे आठ का तीन सहित एक बट्टे तीन का मान है। देखिए बहुत ही डिफिकल्ट पूछा है लेकिन इजी तरीका से हो जाएगा। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहली बात कि आप लोग क्या करेंगे, तीन बट्टे चार क्वेश्चन को उतारेंगे। तीन बट्टे चार का का मतलब गुणा होता है, और दो सहित दो बट्टे दो सहित एक बट्टे दो को क्या लिखेंगे, दो दूना चार एक पाँच, पाँच बट्टे दो लिखेंगे, भाग दे देंगे। आठ एक नौ आठ एक नौ, नौ बट्टे आठ लिखेंगे, ठीक है। और का का मतलब गुणा, तीन तिरिका नौ एक दस, दस बट्टे तीन लिखेंगे। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिए, कर नहीं लेंगे, बहुत ईजी है, कर लेंगे। देखिए सबसे पहले हम लोग डिवीजन को हल करेंगे, भाग को, फिर गुणा को, फिर प्लस को, फिर माइनस को। तो तीन बट्टे चार ऐसे ही उतर जाएगा, गुणा का चिन्ह ऐसे ही उतर जाएगा, पांच बट्टे दो, भाग का चिन्ह बदलता है गुणा में और ये मान पलट जाता है। अब ये गुणा दस बट्टे तीन, अब सब का सब गुणा में है तो इधर काट दीजिए, दो से कट करेंगे तो चार, और देखिए कोई कटने वाला है क्या, चार से ये चार कट जाएगा और तीन से ये तीन कट जाएगा, और कोई कटेगा नहीं कटेगा। पाँच नौ पाँच नौ पचास, पचास बट्टे नौ आ रहा है, पचास बट्टे नौ आ रहा है, ऐसा क्यों? ओ भाई देखिए हम लोग जल्दी में क्या मिस्टेक कर दिए, बता सकते हैं आप? का का मतलब गुणा हम लोग ने लिखा है, लेकिन सबसे पहले गुणा को ही हल करेंगे। सबसे पहले का आता है, फिर भाग, फिर गुणा, फिर प्लस, फिर माइनस, ठीक है। तो का और ऑफ को पहले सॉल्व करते हैं। तो एक बार फिर से क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तीन बट्टे चार का का मतलब गुणा, यहाँ पर हम पाँच बट्टे दो लिखेंगे, अब भागे नौ बट्टे आठ लिखेंगे, गुणा दस बट्टे तीन लिखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग को इसको और इसको हल करना होगा।
तो हम लोग इसको इसको हल करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह और चार दूना में आठ, पंद्रह बट्टे आठ और डिवाइडेड आठ त्रिका आठ है ना, आठ त्रिका चौबीस, तीन से काट दीजिए, तीन त्रिका नौ, तो दस तीन तीस ऊपर मिला और यहाँ पर आठ मिला, ठीक है। अब देखिए अब ये पलट जाएगा, पंद्रह बटे आठ गुणे आठ बटे तीस, आठ से आठ काट दीजिए, पंद्रह दूना में तीस होता है, एक बटे दो मिला है। तो राइट आंसर आप लोग का एक बटे दो, ए नंबर राइट आंसर। ऐसे परीक्षा में जाएंगे तो सॉल्व करेंगे। देखिए मेरा दिमाग ऐसे काम किया, ये भी मैंने बता दिया कि ये गलती नहीं करना है और ये आप लोग का सही तरीका। सबसे पहले का को हल करेंगे, का जहां भी दिखेगा तो का को हल करेंगे। इसमें कह रहा है अठारह बटे पच्चीस, इक्कीस बटे चालीस और पैंतीस बटे पचहत्तर का लॉस क्या होगा। लॉस का मतलब पता है ना, लॉस का मतलब एलसीएम आप लोग को निकालना है, एलसीएम। तो बट्टा एलसीएम सीखे हैं? नहीं सीखे होंगे, मैं बताता हूँ कैसे करते हैं। बट्टा एलसीएम के लिए सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को लिख देता हूँ, ठीक है, इक्कीस बट्टे चालीस, पैंतीस बट्टे पचहत्तर। सिंपल सा एक ट्रिक जानिए ना कि लॉस पूछेगा एलसीएम, तो लॉस पूछेगा तो लॉस का लॉस ऊपर जाएगा एलसीएम, और नीचे कुछ नहीं है तो एचसीएफ आएगा। इसका मतलब है कि हर का हर का एलसीएम, और इसका मतलब है एच, आ, नहीं ये अंश है ना, अंश का एलसीएम, इसका मतलब है हर का एचसीएफ, ठीक है। तो आप लोग क्या जो भी है ऊपर के साइड में इसको साइड में ऐसे लिखेंगे और इसका एलसीएम निकाल लेंगे, तो एलसीएम के रूप में कुछ आंसर आएगा। फिर ये जो नीचे के साइड में है उसको क्या करेंगे, साइड में लिखेंगे और इसका एचसीएफ निकाल देंगे, जो आएगा वो बट्टा में करके यहाँ पर लिख देंगे, आंसर आ जाएगा। तो आप लोग करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं इसको सॉल्व नहीं करूँगा। दो बटे तीन और पाँच बटे सात का योग निम्नलिखित में से प्राप्त हो सकता है। देखिए बहुत ही सिंपल है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा था और इस बार भी हो सकता है कि पूछे। देखिए क्वेश्चन बहुत रिपीट कर रहा है इस टाइम पे। दो बटे तीन और पांच बटे सात का योग, योग का मतलब क्या होता है, योग का मतलब जोड़। आप लोग पढ़े होंगे इस टाइप का क्वेश्चन, जब भी एलसीएम बट्टा दिया जाता है तो आप लोग सबसे पहले ऐसे करते हैं और इन दोनों का एलसीएम निकालते हैं। यदि एलसीएम निकलने वाला है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे डायरेक्ट आप लोग क्या करते थे, गुणा कर देंगे। और दो का यदि तीन से इसमें कट करेंगे, सात बार में कटेगा तो दो गुणे सात हो जाएगा, प्लस सात से कट करेंगे तो तीन गुणे पांच हो जाएगा। तो यही तो आंसर हो गया, यही तो राइट आंसर तो आप लोग का ये डी नंबर दिख ही रहा है। रमेश व दिनेश की कुल आय रुपए अठारह सौ रुपये है, यदि उसकी आय का अनुपात फोर रेशियो फाइव है तो रमेश की आय क्या होगी। देखिए रमेश और दिनेश, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रमेश अनुपात दिनेश दोनों का अनुपात दे रखा है फोर रेशियो फाइव का, और दोनों का कमाई दे रखा है कितना, अठारह सौ। तो ये जब हो रहा है तो ये अनुपातिक योग कर देंगे, अनु, अनु, अनुपातिक योग, तो चार पांच नौ होता है। अब इसी नौ का अठारह सौ दे रखा है, तो ये रमेश का था और ये दिनेश का था, तो अठारह सौ में भाग देंगे तो एक का पता चल जाएगा, नौ दूना में अठारह, एक का आप लोग का दो सौ आया, एक का दो सौ, तो रमेश का निकालेंगे तो चार गुणे दो सौ करेंगे तो ये आप लोग का आठ सौ रमेश का आ गया, और पांच गुणे यदि दो सौ करेंगे तो ये दिनेश का आ जाएगा। दोनों को जोड़ रहे हैं तो देखिए योगफल कितना दे रखा है, अठारह सौ दे रखा है, जो कि मिल रहा है, मैच कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग से किसका पूछा जाए, रमेश की आय पूछा जाए, तो रमेश यहाँ पर कौन है, तो रमेश भैया ए नंबर वाला है, तो आप लोग का आठ सौ राइट आंसर हो गया, जो कि बी नंबर दिख रहा है, ठीक है। समझ में आया है, बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो हज़ार की आबादी में चालीस व्यक्तियों की मृत्यु हो गई तो कितने प्रतिशत व्यक्तियों की मृत्यु हो गई। देखिए दो हज़ार की कोई आबादी है, दो हज़ार की, इसमें चालीस प्रतिशत की मृत्यु हो जा रही है, तो इसका प्रतिशत निकाल लीजिए, पहले आंसर निकालिए कितना मृत्यु हो रहा है। तो दो हज़ार का चालीस परसेंट निकालेंगे तो दो हज़ार का दो हज़ार का, का मतलब गुणा चालीस बट्टे सौ, तो एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि आठ सौ आप लोग का मृत्यु हो रही है। तो दो हज़ार में आठ सौ घटाएंगे तो बारह सौ बच रहे हैं, ठीक है, यानी कि बारह सौ का मृत्यु नहीं हो रहा है। तो आप लोग राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, कितने प्रतिशत व्यक्तियों की मृत्यु हुई, प्रतिशत में बताना है। अच्छा चालीस व्यक्ति दिया है, हम परसेंटेज फटाफट निकाल रहे हैं। देखिए क्वेश्चन को गलत में कैसे सॉल्व किया। अब दो हजार में से चालीस चालीस व्यक्तियों का मृत्यु हो गई तो चालीस ऊपर लिखेंगे, दो हजार नीचे लिखेंगे। अब प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा, तो दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, बीस दूना में चालीस, तो दो प्रतिशत व्यक्तियों की मृत्यु हुई है। तो राइट आंसर आप लोग का ये नंबर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो कि काफी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में पूछ सकता है और पूछेगा भी, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन है सेवन पॉइंट सेवन, इसको जोड़ना है तो सेवन पॉइंट सेवन यहाँ पर लिख लीजिए, दशमलव के नीचे हमेशा दशमलव लिखना है, ठीक है, दशमलव के नीचे दशमलव। आप लोग ये सीख जाएंगे तो आप लोग एग्जाम में जाएंगे आसानी से कर लेंगे, ठीक है। ये मैं ऐसे देख देख कर लिख रहा हूँ, ठीक है, दशमलव के नीचे दशमलव, ठीक है, सात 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 सात। अब इसको क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं, कुछ नहीं है तो अपने मन से जीरो बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत होगी नहीं। तो यहाँ पर सात मिला, चौदह का चार हाथ में एक, सात त्रिका इक्कीस, एक बाईस का दो हाथ में आया आ, दो, सात का सात सन चौदह सात इक्कीस चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, तीस का जीरो हाथ में तीन, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन, अट्ठाईस तीन इकतीस, इतना मिला है। क्यों भाई, क्यों मिस्टेक हो रहा है? Seven point seven, seven point seven seven, seven point seven seven seven, seven point seven seven seven, सात सात चौदह चार, इसमें लग रहा है कहीं सत्तर भी था, ये क्वेश्चन गलत टाइप हो गया है, इसका राइट आंसर इतना आना चाहिए था, इकतीस point zero two four seven. छप्पन नंबर क्वेश्चन का आंसर डी, तो डी तो अंठानवे point seven eight four seven है। ठीक है, ये क्वेश्चन मिस्टेक है। एक व्यापारी ने रुपए पाँच सौ पचास में एक रेडियो खरीद कर उसे छह सौ पच्चीस में बेच दिया, तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? लाभ की राशि देनी पड़ी। लाभ देना मतलब पाँच सौ पचास रुपये में बेच खरीद रहा है और छह सौ पच्चीस में बेच रहा है, तो लाभ बराबर हम लोग को क्या पता है, विक्रय मूल्य माइनस माइनस क्रय मूल्य। ये आप लोग का सही है, ये मत समझिए गलत है, ठीक है, ये मिस्टेक हुआ है, ये ऑप्शन मिस्टेक हो गया है, किसी और ऑप्शन में का डाल दिया गया है, ठीक है। तो ये आप लोग का कौन कितना आंसर आ जाएगा, छः सौ पच्चीस माइनस पाँच सौ पचास, पचहत्तर। राइट आंसर आप लोग का पचहत्तर, ए नंबर राइट आंसर, ठीक है। चार सहित एक बटे सोलह को दशमलव के तुल्य में रखिए। अब देखिए ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको कैसे करेंगे देखिए, इस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा तो सबसे पहले चार सहित एक बटे सोलह का हम लोग लिख लेते हैं। अब देखिए चार का चार इधर जो आंसर ग्रुप में है आंसर ग्रुप में लिख लीजिए, ठीक है, हाँ आंसर ग्रुप में लिख लीजिए। अब एक बटे सोलह में एक, एक सोलह में एक से भाग दीजिए, एक में सोलह से भाग दीजिए, नहीं जाएगा दशमलव आगे जीरो बढ़ाएंगे, फिर नहीं जाएगा जीरो बढ़ा लेंगे, अपने मन से इधर जीरो बढ़ा लेंगे। तो सोलह पच्चीस पचास, सोलह छक्के छियानवे, चार, सोलह छक्के छियानवे होता है, ठीक है, जीरो बढ़ा लेंगे अपने मन से, सोलह दूना में बत्तीस, सोलह दूना में बत्तीस, आठ, सोलह पच्चीस अस्सी, ऐसे कर देंगे, इतना आया पॉइंट में जीरो छः टू फाइव, इतना आंसर डायरेक्ट पता कर लेंगे कौन सा राइट आंसर होगा, तो आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ए नंबर राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पाँच बटे आठ, दो बटे तीन, सात बटे नौ, तीन बटे पाँच, चार बटे सात में सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? सबसे बड़ी भिन्न बताने के लिए आप लोग भाग दे देकर ट्राई करेंगे कौन बड़ा है। पाँच बटे आठ में एक बार भाग देकर आंसर दशमलव में लाएंगे, दो बटे तीन में भाग देकर आंसर दशमलव लाएंगे, और सात बटे नौ में भाग देकर आंसर दशमलव में लाएंगे, और तीन बट्टे पाँच में भाग देकर आंसर दशमलव में लाएंगे, और चार बट्टे हाँ सात में भाग देकर दशमलव में आंसर लाएंगे, और ये सारे में तुलना कर लेंगे, जो बड़ा होगा वो बड़ा होगा, ठीक है। तो ये आप लोग कर लेंगे खुद से, ठीक है, मैं इतना करके नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न आकृति में एक्स का मान ज्ञात कीजिए। एक्स यहाँ पर है आप लोगों का, देखिए सबसे पहले कि ये जो आप लोग का कोई बिंदु है ना, इस पे 360 डिग्री का कोण बनता है, और एक जो ये रेखा है ना, इस पे आप लोगों का इधर के साइड में 180 डिग्री का बनता है, ऊपर के साइड में और नीचे के साइड में 180 डिग्री का, ठीक है। तो ये टोटल एक लंबा रेखा होगा, टोटल ले लिया गया है तो 180 डिग्री का कोण बनेगा टोटल 360 डिग्री का। तो आप एक काम कीजिए ना, इन सारा का योगफल कर दीजिए, x two x plus three x plus का एक्स प्लस का एक सौ बीस एक्स, अब बराबर में आप लोग क्या करेंगे, 360 करेंगे, क्योंकि 360 के बराबर होगा इन टोटल का योग, ठीक है। तो जोड़ लीजिए, तीन दो पाँच एक छः, छः एक सौ छब्बीस आ रहा है, एक सौ छब्बीस एक्स, एक सौ छब्बीस एक्स आएगा, पाँच एक छः, एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस, अब बराबर में आप लोग का 360 तो एक्स यहीं पर आएगा, 360 बटे एक सौ छब्बीस, कटेगा कि नहीं कटेगा, 120 है यहाँ पे, ठीक है, कट जाना चाहिए। चलिए काट के ट्राई करते हैं। तो ये हो जाएगा 180, तो ये हो जाएगा आप लोग का तिरसठ दूना सड़सठ, एक सौ बीस, तिरसठ दूना एक सौ छब्बीस, एक सौ अस्सी। अब 180 में हम भाग देंगे तिरसठ का, छः त्रि अठारह होता है, दो बार में जाएगा तो 126। तो आप लोग का 10 में से 4, यहाँ पर 7 में से 2 जाएगा 5, चौवन मिल रहा है। क्यों भाई मिस्टेक क्यों आ रहा है, 120 नहीं होना चाहिए था, बारह, बारह छः, बारह छः अठारह, केवल यहाँ पर 12 रहेगा, ठीक है, केवल 12 रहेगा, ठीक है, केवल बारह, बारह छः अठारह, तो अठारह एक्स, तो तीन सौ साठ बट्टे अठारह, तो एक्स दो बार में बीस आएगा, ठीक है, बीस डिग्री। एक्स का मान कितना आ गया, अठारह दूना में छत्तीस, बीस, इसमें से बीस पे आप लोग बनाकर टिक कर लेंगे, ठीक है, बीस इसको मैं बना देता हूँ, बीस आप लोग का राइट आंसर, ठीक। चलिए ज्यादा दिमाग नहीं खाने का। अब आइए हिंदी का सॉल्व करते हैं। हिंदी भी आप लोग का काफी इजी है, ऐसे ही पेपर को अच्छे तरीके से सॉल्व करेंगे हिंदी में तो बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट रखा गया है, तो हिंदी को चलिए सॉल्व करते हैं।
A few inches later.
Hindi में जब आप लोग पहुंचेंगे और इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इस निर्देश से ये कंफर्म होगा कि प्रत्येक अनुच्छेद में पांच प्रश्न है, यानी कि ये आप लोग का अनुच्छेद दिया हुआ है, इसके पांच प्रश्न दिए गए हैं, ठीक है। और ऐसा ऐसा अनुच्छेद आप लोग को चार अनुच्छेद देखने को मिलेगा, जो कि दो अनुच्छेद इस साइड में और दो अनुच्छेद इस साइड में, ठीक है। तो ये टोटल आप लोगों को पढ़ना है, यानी कि इस अनुच्छेद को पढ़ना है और इस प्रश्न का जवाब देना है, ठीक है। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं एक एक अनुच्छेद, ठीक है। फर्स्ट अनुच्छेद कह रहा है कि पर्यावरण हमारे जीवन का अभिन्न अंग है और इसके संरक्षण का महत्व सभी को समझना चाहिए। पेड़ पौधे, पहाड़, नदियां, हवा, जल और मिट्टियों ये सभी पर्यावरण के महत्वपूर्ण घटक हैं। मनुष्य ने अपनी सुविधाओं के लिए प्रकृति के लिए अंधाधुंध दोहन किया है, यानी अंधाधुंध कटाई किया है, दोहन का मतलब कटाई किया है, जिसके कारण वायु, जल और मृदा प्रदूषण जैसी गंभीर समस्याएं उत्पन्न हो गई हैं। लगातार बढ़ते हुए उद्योग, वाहनों की संख्या और कचरे का ढेर पर्यावरण को दूषित कर रहे हैं। यदि यह स्थिति यूं ही बनी रही तो इसका दुष्प्रभाव हमारे जीवन की दुष्प्रभाव हमारे जीवन की गहराई से पड़ेगा। ठीक है, इसीलिए हमें पर्यावरण संरक्षण के उपाय अपनाने चाहिए, जैसे वृक्षारोपण, जल संरक्षण और कचरे का सही तरीके से निपटाना। यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम पर्यावरण के साफ सुथरा और स्वस्थ रखें, ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियां एवं सुरक्षित और सुंदर भविष्य देख सके। ठीक है, इतना जब आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है, पढ़ लेंगे, उसके बाद जस्ट इसके नीचे क्वेश्चन पूछेगा कि पर्यावरण के किन घटकों का अनुच्छेद है उल्लेख किया गया है, करती है। ठीक है, ये आप लोग का क्वेश्चन है फर्स्ट, यानी कि इकसठ नंबर, पर्यावरण के किन घटकों का अनुच्छेद में उल्लेख किया गया करती है। ठीक है, तो आप लोग का इकसठ नंबर का आंसर आप लोग का जो हो जाएगा वो पढ़ेंगे, आप लोग का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, सभी प्राकृतिक घटक। सभी प्राकृतिक घटक के बारे में बात किया जा रहा है यहाँ पे। अनुच्छेद के किन घटकों का अनुच्छेद, पर्यावरण में किन घटकों का अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है, ठीक है, किया गया है, ये आप लोग का करती है, कट जाएगा। ठीक है, ये आप लोग का रॉन्ग हो गया है। ठीक है, तो सभी प्राकृतिक घटक के बारे में अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है। पर्यावरण का मुख्य कारण क्या है? तो पर्यावरण का मुख्य कारण क्या है कि आप लोग का जो पर्यावरण का मुख्य कारण है वो है पर्यावरण का सॉरी प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है? तो अंधाधुंध कटाई जो हो रहा है उसकी वजह से पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है। ठीक है, और पर्यावरण के संरक्षण के लिए कौन सा उपाय सही है? तो पर्यावरण के संरक्षण के लिए आप लोगों का कचरे निपटाना पड़ेगा। ठीक है, बाकी उद्योग स्थापित करना, संसाधनों का उपयोग करना, वाहन चलाना बिल्कुल गलत बात है। ठीक है, संरक्षण करना है तो कचरे निपटाना मतलब कचरे को खत्म करना। पर्यावरण संरक्षण का क्या महत्व है? पर्यावरण संरक्षण का मतलब पर्यावरण को बचाना होता है, तो केवल आने वाली पीढ़ी में सुधार होगा अगर पर्यावरण को बचाएंगे तो। ठीक है, तो राइट आंसर आप लोग का सी नंबर हो जाएगा। चौसठ नंबर का आप लोग का सी नंबर। पैंसठ नंबर अनुच्छेद में किस विषय पर जोर दिया गया है? तो अनुच्छेद में आप लोग को पर्यावरण संरक्षण पर जोर दिया गया है, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस अनुच्छेद को पढ़ेंगे। भारतीय किसान भारत की अर्थव्यवस्था के ऋण हैं। वे कड़ी मेहनत कर अनाज, फल और सब्जियां उगाते हैं जिसे देश के लोग भोजन करते हैं, भोजन प्राप्त करते हैं। परंतु किसानों को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जैसे बदलते मौसम, बाढ़, सूखा और फसल की उचित मूल्य न मिलना। इन समस्याओं के बावजूद वे अपने कर्तव्य का पालन करते हैं। सरकार ने किसान की सहायता के लिए कई योजनाएं बनाई है जिससे उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार हो सके और खेती के क्षेत्र में प्रगति हो। प्रगति मतलब विकास। ठीक है, भारतीय किसान किसके लिए महत्वपूर्ण है? भारतीय किसान सबसे पहले किसके लिए आ, किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो भारतीय किसान आप लोग यहाँ पर पढ़ेंगे।
तो राइट आंसर शिक्षा के लिए होगा कि स्वास्थ्य के लिए होगा कि भारत की अर्थव्यवस्था के लिए होगा कि उद्योग के लिए होगा। तो छियासठ नंबर का राइट आंसर आप लोग का सी नंबर हो जाएगा, भारत की अर्थव्यवस्था सुधरेगी, ठीक है। किसानों के किस प्रकार कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है? किसानों को देखिए मौसम, बाढ़ और फसल का उचित मूल्य न मिलना, इस प्रकार का उन लोगों को क्या करना पड़ता है, समस्याएं झेलना पड़ता है। किसानों की सहायता से सहायता के लिए सरकार ने क्या किया है, योजनाएं बनाई है कि कर बढ़ाई है कि उद्योग खोले हैं कि कर्ज लिया है। तो योजनाएं बढ़ाए हैं, बनाए हैं जो कि हम लोग यहाँ पर पढ़े हैं कि कई योजनाएं बनाई हैं, कई योजनाएं बनाई हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, किसान किसका पालन करते हैं? किसान अपने परिवार का पालन करते हैं कि अपने कर्तव्य का पालन करते हैं कि अपने उद्योग का कि अपने मित्रों का? तो ये हम लोग अनुच्छेद के अनुसार चलेंगे, अनुच्छेद के अनुसार हम लोग का हो जाएगा जो कि उनहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी नंबर, अपने कर्तव्य का पालन करते हैं। अनुच्छेद के अनुसार चलेंगे, ये नहीं कि अपने परिवार के लगा देंगे आप लोग। सत्तर नंबर क्वेश्चन का है कि अनुच्छेद के अनुसार किस प्रकार के फसलें उगाते हैं? अनाज, फल और सब्जियां, की केवल फल, की केवल अनाज, की केवल सब्जियां। तो राइट आंसर आप लोग का जो हो जाएगा सत्तर नंबर का ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इसी टाइप से क्वेश्चन करना होता है। अनुच्छेद आप लोग ये थ्री वाला कर लेंगे, अच्छे तरीके से पढ़िए और ये देख लीजिए अच्छे तरीके से, ठीक है। वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि वीडियो लंबी करूँ, ठीक है, कि मैं बता दूँ। चलिए मैं बता देता हूँ। भारत में क्रिकेट खेल बहुत ही लोकप्रिय है। यह यह न केवल एक खेल है बल्कि लोगों के बीच एक बड़ा उत्साह और एकता का कारण भी है। भारतीय क्रिकेट टीम ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई उपलब्धियां हासिल की है, जैसे उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में बस विश्व कप जीता जीतना और 2007 में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप जीतना। क्रिकेट के खिलाड़ियों को देश भर में बहुत सम्मान मिलता है। क्रिकेट का प्रभाव इतना बड़ा है कि वह समाज के विभिन्न वर्गों में लोगों के एक साथ ला देता है और यह एक सामूहिक उत्सव के रूप में मनाया जाता है। भारत में क्रिकेट का क्या महत्व है? भारत में क्रिकेट का क्या महत्व है, जो कि पढ़े हैं आप लोग कि भारत में क्रिकेट का क्या महत्व है, जो आप लोग पढ़े हैं ना, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। एकता और उत्साह का कारण बनता है भारत में क्रिकेट, ठीक है। केवल खेल रूप में, केवल मनोरंजन के स्रोत है, केवल शिक्षा का स्थान है, तीनों गलत है। राइट आंसर बी नंबर, केवल एकता और उत्साह का कारण है, ठीक है। भारत ने किस वर्ष क्रिकेट का विश्व कप जीता? हमने अभी पढ़ा था उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, जो कि यहाँ पर लिखा रखा है, तो उन्नीस सौ तिरासी नंबर पर टिक करेंगे B number. Bharat cricket team ने किस वर्ष आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था? तो हम लोग अभी पढ़ा था कि विश्व टी ट्वेंटी दो हजार सात में जीता है, तो दो हजार सात पर आप लोग टिक करेंगे B number right answer. Cricket खिलाड़ियों के किस प्रकार का सम्मान मिलता है? क्रिकेट खिलाड़ियों को आप लोगों को किस प्रकार का सम्मान मिलता है? तो आप लोग टिक करेंगे सी नंबर पर, देश भर में बहुत सम्मान मिलता है, जो कि हम लोग अभी किसमें अनुच्छेद में पढ़े थे। क्रिकेट का समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो क्रिकेट का समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है, अभी हम लोग ने पढ़ा था, यह सामाजिक उत्सव के रूप में मनाया जाता है, यह सामाजिक उत्सव के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। राइट आंसर आप लोग का बी नंबर, ठीक है। वैसे ही चौथा अनुच्छेद है, अब ये लास्ट अनुच्छेद है, इसको पढ़कर ये पेपर खत्म हो जाएगा और ये सारा ओएमआर शीट में आप लोगों को फिल कर देना है ट्रिक करके। गौतम बुद्ध का जीवन हमें शांति, करुणा और अहिंसा का संदेश देता है। उनका जन्म कपिल वस्तु के पास लुम्बिनी में हुआ था, लुम्बिनी में हुआ था। और उनका असली नाम सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ ने युवा अवस्था में ही संसार के दुखों को देख और उनके कारणों का खोज में राजमहल त्याग कर तपस्या का मार्ग अपनाया। उन्होंने वर्ष साधन वर्ष की, वर्षों की साधना के बाद बोध बोध गया बोध गया की ज्ञान की प्राप्ति की और बुद्ध कहलाए। गौतम बुद्ध ने चार आर्य सत्य और अष्टांगिक अष्टांगिक मार्ग का उपदेश दिया। मानव जीवन के दुखों को समाप्त करने का मार्ग है और आज भी उनके विचारों का प्रभाव पूरी दुनिया में देखा जाता है। गौतम बुद्ध का असली नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध का असली नाम अभी हम लोग ने पढ़ा था, सिद्धार्थ नाम है, जो कि यहाँ पर अभी हम लोग ने पढ़ा था। कहाँ पे पढ़ा था? उनका असली नाम सिद्धार्थ है, ठीक है। गौतम बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति कहाँ की? तो गौतम बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति कपिल वस्तु की बोध गया बोध गया में प्राप्त की, B number right answer. Gautam Buddha ने बुद्ध के उपदेशों का मार्ग प्रसिद्ध है, कहाँ क्या प्रसिद्ध है? अष्टांगिक मार्ग प्रसिद्ध है, B number right answer. Siddharth ने किस कारण से राजमहल त्यागा? तो सिद्धार्थ ने संसार के दुख को देखकर देख दुखों को कारण जानने के लिए, ये बी नंबर राइट आंसर आपको हो जाएगा, ठीक है। गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों का किस प्रकार महत्व महत्व बताया? हिंसा का कि शांति करुणा और अहिंसा का कि वैर भाग का की शक्ति का। तो अस्सी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, तो आप लोग बी पे टिक करेंगे। और लास्ट में आप लोग को रफ वर्क करने के लिए दिया रहता है, यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट में आप लोग को रफ वर्क करने के लिए दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। लास्ट में कच्चे कार्य के लिए जगह का मतलब कि यहाँ पर रफ कर सकते हैं, गाछ पिच कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। इस वीडियो को देखिए शेयर कीजिए।